Hello kids, कैसे हैं आप सर? मैं आशा करती हूँ आप सब भर बर अच्छे से और सुरुक्षित होगे Myself सुमन माईश्री प्रॉम श्रीव जोती एदुकेशनल ग्रूप कोटा बच्चों आपने पिछली कक्षा में बड़ी एकी मात्रा से सम्बंदित शब्तों को पढ़ने का अभ्यास किया था आज में आपको बड़ी एकी मात्रा से सम्बंदित वाक्यों को पढ़ने का अभ्यास करावनी So, check out your स्वर संसाल book and open page number 1616 और सबसे उपर्यात दिनाल पर कक्षा आरे निखेंगे Okay kids, get ready जब भी आप पठन का अभ्यास करेंगे अपनी उजिको शब्दों के नीचे रखते वे पढ़ेंगे Okay चड़े मा, हपर बड़ी एकी मात्रा ही माही, द, दपे एकी मात्रा दी पा, व, लपाई की मात्रा ली दिपावली पर, का, फपाई की मात्रा द्फी काफी, द, दपाई की मात्रा दी पक, दीपक लाई नी, नपे पड़ी एकी मात्रा, नी, ला उ, स, गपर पड़ी एकी मात्रा, की उसकी, स, गपर एकी मात्रा, गी स, भी, ब, अब आप बताएए ये कौन से एकी मात्रा है येस, छोटी एकी मात्रा है, जोगी व्यंजन से पहरी रखन जाते है, वेरी रोड हपर छोटी की मात्रा ही न, बहिन थपर गड़ी की मात्रा थी मा, हपरी की मात्रा ही माही, तखा, न, परी की मात्रा, नी, ल, अच्छी, ल, ल, कि, ये चोटी एकी मात्रा है, कि, या, लड़ी की या, थी मा, हपरी की मात्रा ही, माही, अच्छा, गपरी की मात्रा, गी, तव, गी, गा, तपरी की मात्रा, थी, गाती, थी अब इसको पूरा जोब कर बोलेगे पहन्ति दपरी की मातरा डी पाव लपरी की मातरा अब से जोड़त पढ़ेंगे दिपावि की राथ नई नई साड़ परिती मात्रा ली साड़ी पहन कर माह परिती मात्रा ही मारी तथा नपरिकी मात्रा ली ला मीला जपरिकी मात्रा जी भरकर ना चपरिकी मात्रा ची ना ची चलिए अब हम इसे एक बार फ्रेट से जोड़ा दें माही दिपावली पर काफी दीप लाई नीला उसकी सबी बनिल थी माही तथा नीला अच्छी लड़किया थी माही अच्छा गी गाती थी मीली नीली साड़ी पहंती थी दिपावली की राद नई नई साड़ी पहंत कर माही तथा नीला जी भरकर ना ची सो केट्स आपको अपनी स्वर संसार भूप के पेज नमबर 1616 पर जो बड़ी दिपी मात्रा से संब्देख बात की लिखे में हैं उन्हें इसी तरह से पढ़ने का अभ्यास करना है और आपको यह अभ्यास कहां से करना है माही दिपावली पर यहां से लेकर माही तथा नीला जी भरकर नाची यहां तब आपको पठन का अभ्यास करना है थेंक यू बाई हम अगूर जे